नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है Governmentupdate के आज के वीडियो में। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Family ID के बारे में। कई राज्यों में Family ID बनना स्टार्ट हो गया है, यूपी में, हरियाणा में, उत्तराखंड में, जम्मू कश्मीर में, और धीरे धीरे ये पूरे देश के कई राज्यों में होगा। आपको बता दें Family ID के बहुत सारे फायदे हैं, लेकिन सरकार इस पर इतना पैसा क्यों खर्च कर रही है, इस चीज़ को भी आपको समझना जरूरी है। सरकार को क्या फ़ायदा होने जा रहा है और साथ ही आपको क्या क्या फ़ायदे मिलने जा रहे हैं, इस वीडियो में हम लोग Family ID के सारे डिटेल्स को समझेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं, हम गवर्नमेंट रिलेटेड स्कीम्स और अपडेट इसी चैनल पे करते रहते हैं। अगर आप नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, ये सारे स्कीम्स और अपडेट आपके फायदे के लिए होते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Family ID card क्यों बनवाएं, क्या फ़ायदा होगा इस Family ID card से? हमारे पास तो आधार कार्ड है, राशन कार्ड है, पैन कार्ड है, अब ये नया ID card family ID card से होने क्या जाने वाला है, क्या बदल जाएगा? तो इसी सब चीज़ को समझते हैं कि Family ID card पे सरकार इतना ज़्यादा खर्च क्यों कर रही है और सरकार जो है क्यों कह रही है कि हर परिवार को ये Family ID card बनवाना ही होगा। अब इस तरह से समझिए, अगर आपसे ये पूछा जाए कि पूरे देश में कितने बेरोजगार लोग हैं, तो कोई भी इसका एग्जैक्ट डाटा नहीं बता पाएगा। सभी लोग एक अंदाजे में बताएंगे कि करोड़ लोग बेरोजगार होंगे, चाहे 10 करोड़ लोग बेरोजगार होंगे। चाहे किसी राज्य में पूछ लिया जाए तो भी सबका यही जवाब होगा कि किसी राज्य में 1 करोड़ लोग बेरोजगार हैं, किसी राज्य में 2 करोड़ लोग बेरोजगार हैं। किसी के पास भी एग्जैक्ट डाटा नहीं है। दूसरा बात मैं बताता हूं, अगर किसी से पूछ लिया जाए कि आपके घर में जो ये बच्चे पढ़ने जाते हैं, क्या सभी को स्कॉलरशिप योजना का लाभ मिला है, तो आप कहोगे नहीं मिला है, आपको तो पता भी नहीं था कि इस तरह की भी कोई योजना होती है जिसमें हमारे बच्चों को स्कॉलरशिप मिलता है। तो इन सभी समस्याओं का समाधान सरकार करने जा रही है Family ID card बना के। Family ID card से क्या होगा, सरकार के पास एक एग्जैक्ट डाटा चला जाएगा, मतलब कितने लोग हैं एक परिवार में, जैसे ही नए बच्चे पैदा होंगे उसके बाद उसको भी जोड़ दिया जाएगा Family ID card से। तो सरकार के पास हमेशा डाटा अपडेट होते रहेगा। सरकार को ये फालतू का जनगणना उनगणना के चक्कर में नहीं बार बार पढ़ना पड़ेगा जिसमें अरबों रुपए खर्च होते हैं। सरकार के पास जो है एक एक्यूरेट डाटा होगा कि कितने लोग बेरोजगार हैं, कितने बच्चे हैं, कितने बच्चे टेंथ में पढ़ रहे हैं, कितने बच्चों का उम्र क्या है, मतलब सभी चीज का डाटा सरकार कलेक्ट कर रही है। इसी को कहा जाएगा Family ID card. अब ये समझते हैं कि ये Family ID card में क्या होगा, क्या विशेष आईडी कार्ड दिया जाएगा। आपको बता दें, परिवार का जो मुखिया होगा वो होगा Family ID card का हेड, और उसके बाद जितने भी मेंबर्स होंगे वो सारे उसी Family ID card में आएंगे। परिवार के मुखिया को रजिस्टर करना होगा और अपने फैमिली का सारा विवरण देना होगा। Family ID card जो होगा वो मतलब जैसे ही नया बच्चा पैदा होगा उसको भी अपडेट कर दिया जाएगा और जैसे ही किसी की मृत्यु होगी उसको हटा दिया जाएगा। अब हम लोग समझेंगे कि सरकार का क्या दिशा निर्देश है Family ID card को लेकर।
Family ID card को लेके सरकार क्या दिशा निर्देश जारी करती है, इसको अच्छे से समझिए। सबसे पहले सरकार कहती है कि अगर आप Family ID card बनवा रहे हो तो आपके पास आधार कार्ड होना तो जरूरी है और आधार कार्ड आपके मोबाइल नंबर से लिंक होना जरूरी है क्योंकि उसी नंबर पे ओटीपी जाएगा। दूसरा कंडीशन सरकार ये कहती है कि अगर आपके पास राशन कार्ड है और राशन कार्ड में सभी परिवार के सदस्यों का नाम पहले से जुड़ा हुआ है तो आपको Family ID card बनवाने का जरूरत नहीं है। आपका राशन कार्ड का जो नंबर होगा वही family ID card नंबर होगा। अब ये समझिए तीसरे शर्त में सरकार क्या कहती है। सरकार का कहना है कि एक व्यक्ति एक ही परिवार से जुड़ सकता है। अगर एक व्यक्ति एक से ज्यादा परिवार में जुड़ता है तो वो अमान्य हो जाएगा। मतलब एक व्यक्ति एक ही Family ID card बनवा पाएगा, चाहे वो अपने पिता के परिवार के साथ पहले ही बनवा ले या फिर अपना अलग परिवार का Family ID card बनवा ले। अब सरकार इसके अलावा ये भी कहती है कि जब आप Family ID card में रजिस्टर करोगे तो 15 अंक का आपको जो है रजिस्ट्रेशन नंबर दिया जाएगा जिसको आपको संभाल के रखना है। अब ये समझते हैं कि ये जो सरकार डाटाबेस बना रही है इससे आपको क्या-क्या फायदे मिलने वाले हैं और रोजगार वाली जो बात है उस पे सरकार का क्या कहना है। एक परिवार, एक पहचान और एक Family ID. अब ये समझते हैं कि इस Family ID में सरकार रोजगार कहती है तो सरकार का कहने का क्या मतलब है और सरकार क्यों चाहती है कि हर परिवार में एक रोजगार दिया जाए। सरकार का कहना है कि हर परिवार में हम कम से कम एक रोजगार देंगे Family ID बनवाने के बाद। अब इसको आपको समझना होगा कि यहाँ रोजगार का मतलब सरकारी नौकरी नहीं है बल्कि जीवन यापन करने के लिए कोई भी रोजगार है। सरकार के नज़र में अगर आप पकौड़े भी तल रहे हैं तो आप रोजगार कर रहे हैं, सरकार के नज़र में अगर आप केले भी बेच रहे हैं तो आप रोजगार कर रहे हैं। तो रोजगार देगी सरकार, उसमें चाहे आपको आईटीआई का ट्रेनिंग दे दे, चाहे आपको प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के थ्रू ट्रेनिंग करवा के कोई रोजगार दे दे। अब ये समझते हैं कि ये जो Family ID बनेगा इससे रोजगार का क्या लिंक है। सरकार के पास जब एक प्रॉपर डाटाबेस हो जाएगा कि इस एरिया में इतने लोग बेरोजगार हैं, इस एरिया में इतने लोग बेरोजगार हैं, तो सरकार उसी हिसाब से फैक्ट्री प्लानिंग कर पाएगी, उसी हिसाब से कंपनी प्लानिंग कर पाएगी, ताकि कोई नए कंपनीज आए तो इस एरिया में दिया जाए, इस एरिया के युवा ज़्यादा बेरोजगार है तो इन्हें ट्रेनिंग दिलवा के रोजगार दिलवाया जाए। इस तरह से सरकार जो है रोजगार से जोड़ने वाली है हर परिवार को इस Family ID card के थ्रू। अब ये समझते हैं कि इसके अन्य क्या-क्या फायदे हैं, किन-किन स्कीम्स में आपको इसका फायदा मिलने वाला है, इसको भी देखना आपको जरूरी है। अब ये समझते हैं कि सरकार के पास एक डाटाबेस चला गया, सरकार के पास डाटाबेस चला गया कि कितने लोग बेरोजगार हैं, किस एरिया में कितने लोग हैं, कितने परिवार हैं, सभी डाटाबेस चला गया, तो अन्य योजनाओं का लाभ कैसे मिलेगा। अब ये देखिए, पीएम आवास योजना हो गया, आयुष्मान भारत योजना हो गया, बुढ़ापा पेंशन योजना हो गया, स्कॉलरशिप योजना हो गया, ये सारे चीज़ डायरेक्टली जुड़े हुए हैं आपके उम्र से, डायरेक्टली जुड़ा हुआ है आपके फैमिली के स्टेटस से। ये सब चीज़ों के लिए आपको पहले अलग-अलग अप्लाई करना पड़ता था, लेकिन अब Family ID बनने के बाद आपको इन चीज़ों का फायदा ऑटोमेटिकली मिलना शुरू हो जाएगा।
अगर बात करें स्कॉलरशिप योजना की तो वो भी आपको मिलेगा। इसके बाद जो भी व्यक्ति 18 साल का जैसे ही पूरा होगा, सरकार के पास डाटाबेस अपडेट होगी और सरकार आपको वोटर आईडी कार्ड दे देगी। मतलब अगर आपको ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए, आपको अलग अलग पेपर जमा करने की जरूरत नहीं है, बस आप एक Family ID लिखोगे, उसी से उनके पास सारा डाटा पहले से होगा। अलग हर फॉर्म भरने के लिए आपको 10 पेपर जमा करने पड़ते थे, लेकिन अब बस आपको एक Family ID लिखना होगा और वो Family ID इनफ होगा आपके पहचान के लिए। आपको बता दें, जिनके पास राशन कार्ड है उनका राशन कार्ड नंबर ही उनका Family ID card होगा, और जिनके पास राशन कार्ड नहीं है, अभी तक राशन कार्ड उन्होंने नहीं बनवाया है, उनके लिए Family ID card अलग से रजिस्टर करना पड़ेगा। हर राज्य का अलग अलग पोर्टल है, आप कमेंट कर दीजिएगा किस राज्य से आप बिलोंग करते हो, मैं आपको वहां के पोर्टल का लिंक दे दूंगा। इसी तरह की गवर्नमेंट स्कीम्स और अपडेट की वीडियो हम इसी चैनल पे करते रहते हैं। ये सारी स्कीम्स और गवर्नमेंट जो अपडेट हम देते हैं वो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमारे साथ बने रहिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।